सिधार्थ नगर जिले में कुछ दबंगों नेक युवक को लाठी डंडो वधारदार हत्यारों से पीट कर लहू लुहान कर दिया घायल युवक गेहूं की कटाई करके अपने घर वापस आ रहा था मामला खेसरहा धाना छेत्र के कलना खोर गाउं का है घायल युवक का इलाज मेडिकल कॉलेज सिधार्थ नगर में हो रहा है जहां उसकी स्थिती गंभीर बताई जा रही है घायल युवक के भतीजे संजीव यादव ने बताया कि उसके चाचा गेहूं की कटाई करके दो बहर बाद घर लोट रहे थे कि तभी गाउं के ही निर्मल पासवान, मिलन पासवान ने अपने अन्य रिष्टिदारों के साथ मिलकर धारदार हथियार से उन पर हमला बोल दिया मेरा नाम गोल व्यादव, उर्फ संजी व्यादव है, मैं कलना खोर का निवासी हूँ, यह मेरे चाचा जी है, इसे चाचा हमारे अकेले इसमें भूसा बनता है, ट्रेक्टर चलाते हैं, तो अकेले अपना ट्रेक्टर लेक्या रहा थे, यह लोग गुटबंद होके, बिलक निर्मल पासवान के घर के थे, मिलन पासवान, उनके लड़के बिर्जेश पासवान, आउदेश पासवान, सेलेंदर पासवान, वारन भी दू-चार लोग थे उक्त सूषना पर मुकदमा अप्रात संख्या चेतर बटे तेई सुसंगत धाराओं में पंजिक्रित किया गया है, जिसकी विएशना की जा रही है, मुल्जिमों की गिरफतारी खेत प्रयास किये जा रहे हैं, मुल्जिम अपने घरों से फरार है, मौके पर शांती व्योस् अबियुक्त गण की गिरफतारी सुनिशित कराई जाएगी